तो मेहनत करने से काम बनता है। एक और स्टूडेंट की सेम कहानी है, वो मेरा स्टूडेंट नहीं, वो मेरा क्लासमेट है, उसका नाम अमित दीक्षित है। अभी वो जोला करके, जोला जुलू कोई कंपनी है, <laughs> मुझे नाम अभी कंफ्यूज हो गया, उसका सीटीओ है वो, चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर, और बहुत जबरदस्त बंदा है अमित दीक्षित, आप सर्च कर सकते हैं। वो बंदा जो था वो जब अपनी पढ़ाई कर रहा था, यानी जेई की तैयारी कर रहा था, तो उसके टीचर ने उसको बोल दिया था कि तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हो सकता, हमने हजारों बच्चे पढ़ाए हैं, तुम सेलेक्ट नहीं होके दिखा। उसको इतनी आग लग गई, इतनी आग लग गई कि उसने बोला अब इस टीचर को रॉन्ग प्रूफ करके रहूंगा मैं, और जबरदस्त मेहनत की। हो सकता है ये बात कहने से पहले वो सेलेक्ट नहीं भी हो रहा हो, लेकिन एक बार नेगेटिव बात मन में चुभ गई, किसी ने हर्ट कर दी आपकी सेंटिमेंट और आपने उसको सीरियसली लिया, तो कई बार इसी तरह के गुस्से से भी बहुत जबरदस्त रिजल्ट बनते हैं। हालांकि उस टीचर के प्रति नेगेटिव फीलिंग नहीं थी उसकी, टीचर अपने ओपिनियन के लिए अनटाइटल्ड है वो, मतलब वो अपना ओपिनियन तो बोल सकता है ना कि भाई मेरे हिसाब से तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होना चाहिए, लेकिन कोई पत्थर की लकीर थोड़ी ना है, तुम उसको गलत प्रूफ करके दिखा दो। तो कभी भी उस टीचर से उसने लड़ाई नहीं की। जब सिलेक्शन हो गया तो उस टीचर के पास गया भागते हुए रिजल्ट दिखाने कि सर देखिए मैंने आपको गलत प्रूफ कर दिया। उस टीचर ने साफ बोल दिया कि मुझसे ज्यादा खुश कोई नहीं है अपने आप को गलत प्रूफ होने में, मैं सबसे ज्यादा खुश हूं, तुम जो बोलो वो गिफ्ट। उसको एक जबरदस्त गिफ्ट भी दिया, उसको कुछ चार पांच हजार का उस समय कोई सामान दिया था टीचर ने। तो अब आप सोचिए कि, और वो बताता था कि मैंने डबल पढ़ाई करना स्टार्ट कर दिया था जिस दिन मुझे किसी ने बोल दिया था कि तुम नहीं हो। ऐसे हजारों एग्जाम्पल मैंने देखे। हमारी एक स्टूडेंट थी सुमिरन अग्रवाल, सुमिरन अग्रवाल अभी यूएस में है। सुमिरन अग्रवाल भी हमारी एक स्टूडेंट थी और वो स्टूडेंट को स्कूल में अच्छे नंबर लाती थी, लेकिन उसके एक आध बार स्कूल में नंबर खराब आ गए तो उसके स्कूल के टीचर ने बोल दिया कि तुम्हारा बोर्ड पास होना बड़ा मुश्किल लग रहा है, तुम्हारा बोर्ड पास होना बड़ा मुश्किल लग रहा है। उसने हमसे बताया कि सर मेरे तो टीचर बोल रहे हैं मैं बोर्ड ही नहीं पास हो पाऊंगी सर, जब बोर्ड ही नहीं होगा तो मेरे को आईआईटी करके क्या हो जाएगा, आईआईटी सिलेक्शन हो भी गया तो भी नहीं, मैं कोचिंग छोड़ देती हूँ। मैंने तुरंत उसके सामने बहुत सिंपली यही बोला कि तुमको बोर्ड की तैयारी के लिए आईआईटी छोड़ने की जरूरत नहीं है, तुम दोनों एक साथ कर सकती हो, आराम आराम से, जितना बोर्ड में ज्यादा टाइम दो आईआईटी में कम टाइम दो। वो दोनों जगह अच्छे नंबर लेके आए, आईआईटी भी सेलेक्ट हुई। बोर्ड में उसके 98% नंबर थे और वो स्टेट की सेकंड टॉपर थी।
तो हमारे को चारों तरफ लोग जो बोलते हैं कि हम नहीं कर सकते, हमसे नहीं हो पाएगा, हम लल्लू हैं, वो कई बार गलत प्रूव करने का बहुत अच्छा मौका मिलता भी है। इसलिए बच्चों अपनी अपनी ताकत को ना सीरियसली लो, अपनी मेहनत को सीरियसली लो और लोगों को गलत प्रूव करो जो आपको ये बोलते हैं कि नहीं हो सकता सिलेक्शन। हालांकि हमारे चारों तरफ ऐसे नेगेटिव लोग हैं जो सिलेक्शन हो भी जाएगा तब भी नेगेटिव ही बोलेंगे कि यहां सिलेक्शन से क्या फायदा, तुमको वहां सिलेक्शन होता तो मजा आता, तुमको ये ब्रांच मिली तो क्या फायदा, अब कौन इस ब्रांच में जाता है, तुमको ये ब्रांच मिलती तो क्या तब मजा आता। समझ गए? और वो, वो, वो भी लड़की अपना सिलेक्शन होने के बाद सबसे पहले रिजल्ट उसी टीचर को दिखाने गई कि देखो, लेकिन वो टीचर थोड़ा नेगेटिव था, बोला हाँ ठीक है ठीक है, वो उतना मैच्योर नहीं था। खैर आज हम।